आंगनबाड़ी में बम्पर भर्ती आई है। क्या है बम्पर भर्ती, अगर आप नहीं जानते हैं तो Video को शुरू से लेकर अंतिम तक जरूर देखिए। आंगनबाड़ी 2018 का वैकेंसी आ चुके हैं, अब इंतजार की घड़ियां हो चुकी है। अगर आप आंगनबाड़ी में इंटरेस्टेड रखते हैं तो आप इस वैकेंसी को जरूर भरें। अगर आप ट्वेल्व पास हो या ग्रेजुएशन किए हो या कोई भी एक्सपीरियंस सर्टिफिकेट रखते हैं और आपका एज अगर अठारह साल से चालीस साल के बीच में है तो आप इस फॉर्म को आसानी से और बहुत ही आरामदायक भर सकते हैं। मैं इस इस Video में बात करने वाले आंगनबाड़ी को वैकेंसी को लेकर, जो कि जो कि यहाँ पर हर एक कैटेगरी के बारे में बताएंगे, हर एक छोटी छोटी बातें बताएंगे और आप आसानी से इस फॉर्म को अप्लाई करना चाहते हैं तो अगर आप कर सकते हैं। लेकिन Video को आगे बढ़ने से पहले आप सभी से रिक्वेस्ट करते हैं कि यदि आपने हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हैं और अगर आप अगर आप जॉब से रिलेटेड या किसी भी कॉम्पिटेटिव की तैयारी करना चाहते हैं तो हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब करके रख लें ताकि आने वाला हर Video आप देख पाए। तो चलिए आगे बढ़ाते हैं और आपको बताते हैं कि आखिर आप इस Video में क्या है। तो आंगनबाड़ी का भर्ती जो है 2018 का आ चुके हैं। यदि आप भरने में इंटरेस्टेड हैं तो इस Video के साथ जरूर बने रहे। तो आइए वैकेंसी का कुछ डिटेल्स है जो कि रूल्स के बारे में जानते हैं। तो सबसे पहले ऑल ओवर इंडिया कहीं पर भी कोई भी पर्सन इस फॉर्म को भर सकते हैं, चाहे वह कहीं पर भी रहते हैं। नेक्स्ट जो है अगर वैकेंसी डिटेल्स में अगर हम लोग जाते हैं तो वैकेंसी डिटेल्स में फॉर्म को कैसे अप्लाई किए जाएंगे, तो फॉर्म को आप ऑनलाइन के थ्रू से यानी कि ऑनलाइन आप अप्लाई कर सकते हैं ऑनलाइन ऑफिशियल वेबसाइट पर जाकर। नेक्स्ट है इसमें टोटल पोस्ट कितने, नंबर ऑफ पोस्ट का अगर हम लोग बात करते हैं तो 309 पोस्ट इसमें टोटल बताए जा रहे हैं। यह जो है पोस्ट आगे पीछे हो सकते हैं, बढ़ भी सकते हैं, घट भी सकते हैं। अब अगला जो यहाँ पर वैकेंसी डिटेल्स में अगर हम लोग यहाँ पर देखने वाले हैं नेम ऑफ the post, तो यहाँ पर जो है Anganwadi Supervisor का यह यह जो है वैकेंसी है सुपरवाइजर में यदि आप कर, काम करना चाहते हैं तो इस वैकेंसी को जरूर आप भर दें। इसके साथ ही साथ हम आपको बात बात करने वाले यहाँ पर अगर आपका एग्जामिनेशन फ़ी को लिए तो अगर आप जनरल कैटेगरी में आते हैं, ओबीसी आते हैं या अदर स्टेट में कोई भी आते हैं तो आपका साढ़े चार सौ रुपया यहाँ पर जो फ़ी आपको लगेंगे। और अगर ओबीसी नॉन क्रिमिनल लेयर में आते हैं तो आपका जो है तीन सौ पचास रुपया आपको डालने होंगे। और अगर एस टी एस सी अगर आप आते हैं तो टू फिफ्टी रुपीज़ आते हैं आपको जो है फ़ी के तौर पर, आपको एग्जामिनेशन फ़ी के तौर पर आपको देने होंगे। बहुत ही कम फी है, आप सभी आराम से इस फॉर्म को भर सकते हैं। अगर नेक्स्ट अगर हम लोग बात करने वाले एज लिमिट के लेकर, तो एज लिमिट कम से कम जो आपके पास अठारह साल होने चाहिए और आपका जो है मैक्सिमम एज चालीस साल होने चाहिए। नीचे कमेंट करके जरूर बताएं कि आपका एज कितने हो रहे हैं, अठारह साल से चालीस साल के बीच में कितने एज हो रहे हैं, नीचे कमेंट करके जरूर बताएं। इसके साथ ही साथ जो है यहाँ पर एज में छूट कितनी होगी, तो according to rules of government अगर एस टी एस सी है तो पाँच साल और ओबीसी है तो अगर ओबीसी है तो आपको तीन साल के डिस्काउंट आपको दी जाएगी, मतलब आपका डेट ऑफ बर्थ में बढ़ोतरी होंगी। अगर सैलरी का बात करते हैं तो बहुत ही अच्छी सैलरी है, पाँच हज़ार दो सौ से लेकर जो है बीस हज़ार दो सौ तक आपको यहाँ पर सैलरी जो है रहने वाले। अगर आगे हम लोग बात करते हैं क्वालिफिकेशन के बारे में, एजुकेशन क्वालिफिकेशन जैसे कि मैंने पहले ही बता दिया, आपका अगर ट्वेल्व पास हो, डिप्लोमा हो, ग्रेजुएशन हो या कोई भी अगर आपके पास सर्टिफिकेशन रखते हैं या एक्सपीरियंस का भी सर्टिफिकेट सर्टिफिकेशन रखते हैं तो आप इस फॉर्म को बहुत ही आसानी से ईजी माध्यम से अप्लाई कर सकते हैं। ये आप सभी के लिए क्वालिफिकेशन है।
अगर नेक्स्ट अगर हम लोग जानना चाहते हैं कि परीक्षा का पैटर्न क्या होगा तो परीक्षा आपका रिटन एग्जामिनेशन होंगे और रिटन एग्जामिनेशन यहाँ पर जो है लेंगे। और अगर आपको नेक्स्ट अगर यहाँ पर इंपॉर्टेंट डेट्स के बारे में बताना चाहते हैं तो सबसे पहले स्टार्टिंग डेट फॉर अप्लाई जो applied and fee online fee जो है चार दस से आपका यहाँ पर अप्लाई हो चुके हैं। यहाँ पर जो है पेमेंट जो है और लास्ट डेट आपका जो है तीन ग्यारह को आपको लास्ट यहाँ पर होने वाले हैं, तीन ग्यारह यानी तीन नवंबर तक आपका लास्ट डेट है। अभी भी आपके पास जो है बहुत सारे दिन है, अभी अभी आपके पास समय है, आप अभी जाएँ और आप ही आप जाकर इस फॉर्म को अप्लाई कर सकते हैं। अगर डेट ऑफ एग्जामिनेशन का अगर हम लोग बात करते हैं तो जनवरी से फरवरी के बीच में 2019 में आप सभी का इसमें एग्जामिनेशन हो जाएंगे, जो कि काफ़ी भारी संख्या में लोग जो है भरे भरे भरेंगे इस फॉर्म को। अगर यहाँ पर बात करते हैं कि हाउ टू अप्लाई, कैसे अप्लाई करना है, तो आपको इस वेबसाइट पर जाना है W W dot R S M S S B dot dot Rajasthan dot G O V dot in. इस वेबसाइट पर जाकर आप इस वैकेंसी को आराम से जो है भर सकते हैं। अगर आप इसमें भरना चाहते हैं, इंटरेस्टेड है, तो आप इस वैकेंसी को भर सकते हैं। पेमेंट भी, सैलरी भी, भी काफ़ी अच्छी। आई ऑफिशियल नोटिफिकेशन की ओर चलते हैं और आपको दिखाते हैं कि आखिर इस ऑफिशियल नोटिफिकेशन पर क्या लिखे गए हैं, पूरा पूरा जो है डिटेल्स में हम आपको जानना चाहते हैं। कि यहाँ पर देख पा रहे हैं साफ साफ यहाँ महिला आंगनबाड़ी कार्यकर्ता कोटा सीधे भर्ती 2018 यहाँ पर जो आ चुके हैं सीधे 2018 के भर्ती के लिए। यहाँ पर अगर कुल पद के बारे में यहाँ पर आप जानकारी लेना चाहते हैं तो यहाँ पर आप देख पाते हैं आंगनबाड़ी कार्यकर्ता कोटा यहाँ पर जो है 309 पोस्ट यहाँ पर टोटल है। ऑनलाइन यहाँ एप्लीकेशन फॉर्म यहाँ पर आप देख पा रहे हैं पूरा का पूरा हाउ टू अप्लाई. अप्लाई करने के लिए आपको जो है एक आईडी एक पासवर्ड दिए जाएंगे। आपको इस वेबसाइट पर आपको आने, इस वेबसाइट पर जाने के बाद जो है लॉगिन करने। अगर आप भरना चाहते हैं, इंटरेस्टेड रखते हैं, तो आप नीचे कमेंट कमेंट करके बता सकते हैं। आपको हर एक स्टेप बाय स्टेप हम आपको बताएंगे कि आप इस फॉर्म को, भारी फॉर्म को जो है किस प्रकार से आप इस फॉर्म को भर सकते हैं और अपना जो है पेमेंट शुल्क यहाँ पर जो पूरा का पूरा जानकारी दी गई। अगर आप जानना चाहते हैं कि किस प्रकार से अप्लाई करें तो आप नीचे कमेंट करके जरूर बताएं, हम आपको बताएंगे किस प्रकार से यहाँ वैकेंसी को अप्लाई कर सकते हैं। यहाँ पर जो है पूरा का पूरा जो डिटेल्स में आपको इस पीडीएफ को आप प्राप्त कर सकते हैं। इस पीडीएफ में पूरा का पूरा जो है जानकारी आपको दी गई। तो ये थे आंगनबाड़ी को वैकेंसी को लेकर आपको यह Video कैसे लगी। अगर आप इसी टाइप से Video देखना चाहते हैं जॉब से रिलेटेड तो हमारे इस चैनल को अभी कभी सब्सक्राइब करके रख ले ताकि आने वाला हर Video आप देख पाएँ। Video देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। Thanks for watching. फिर मिलते हैं कोई एक नई Video के साथ। हमारे चैनल को लाइक और शेयर और सब्सक्राइब करना ना भूलें।